स्टार प्लस के सीरियल imli में हमने अब तक देखा कि ज्योति आर्यन और imli के लिए रूम डेकोरेट करती है और इनडायरेक्टली आर्यन को imli के खिलाफ भड़काती है। आगे बड़ी माँ कैंडल पर्दे के आगे रख देती है imli के कमरे में। वहीं आगे हम देखते हैं कि imli घर आती है और आर्यन के गले लगकर फूट फूट कर रोती है और सारी बातें बताती है एक्सीडेंट की। और फिर आर्यन कहता है कि उस लड़की को कुछ नहीं होगा और मैं उसके घर वालों को ढूंढूंगा। आगे imli को पता चलता है कि आर्यन ने उसके लिए रूम डेकोरेट किया है, वो खुश हो जाती है और दोनों के बीच में हमें रोमांटिक मोमेंट देखने को मिलता है। वहीं आगे हम देखते हैं कि ज्योति को गुस्सा आता है और उसके पति का कॉल आता है और उसे ये भी पता चल जाता है कि नाजमी जिंदा है लेकिन कोमा में है और उसी को लेकर अपने पति पर गंदे इल्ज़ाम लगाती है। वेल, इसी के साथ आगे हम देखते हैं कि माधव आता है और ज्योति उससे imli से रिलेटेड अजीबो-गरीब सवाल करती है। ये देखकर माधव हैरान होता है और माधव वहाँ से निकल जाता है। वहीं आगे हम देखते हैं कि आर्यन को imli की चीख सुनाई देती है और आर्यन आता है और देखता है कि पूरे कमरे में आग लगी हुई है। वो हैरान होता है ये देखकर, लेकिन यहाँ पर imli को बचाने में कामयाब हो जाता है। लेकिन यहाँ पर imli बेहोश होती है। अब देखना ये होगा कि यहाँ पर पता चल पाएगा आर्यन को कि ये किसी और ने नहीं बल्कि बड़ी माँ ने ही किया है और ज्योति आई है यहाँ पर किसी मकसद से। वेल, ये आने वाले ट्रैक में देखना दिलचस्प होगा कि कैसे कैसे ज्योति चालें चलती है आर्यन और imli को एक दूसरे से दूर करने के लिए। लेकिन देखना ये भी दिलचस्प होगा कि ज्योति की चाल उसी पर पड़ती है भारी, जहां आर्यन और imli आएंगे एक दूसरे के करीब। जानने के लिए देखना ना भूले imli. टेलीविज़न के लेटेस्ट अपडेट्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले।